व्रत के दिनों में अगर आप बहुत ही थका थका सा महसूस करते हैं, एनर्जी आपकी एकदम लो रहती है, तो बनाइए ये वाला हलवा। एक बार खाएंगे पूरे दिन भर एनर्जी से भरपूर रहेंगे। ये है rajgire ka halwa. तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर हम चाशनी बनाएंगे, जिसके लिए यहाँ पर हम ले रहे हैं दो कप पानी और एक कप हम इसमें चीनी डाल देंगे। कोई भी एक आप कप ले लीजिए, उसी से ही आपको सारी चीज़ें नाप लेनी है। फ्लेम को हम रखेंगे हाई पर और चीनी को हम पानी में घुलने देंगे। कोई तार वाली चाशनी नहीं बनानी, कोई एक्स्ट्रा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत आसान है इस हलवे को बनाना, पंद्रह मिनट में ये बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए, चीनी जो है वो घुल गई है। अब हम इसमें इलायची डाल देंगे एक छोटी चम्मच और रख देंगे हम इसे साइड में, क्योंकि चाशनी हमारी बनकर तैयार है। चलिए अब हम आटे को भूनेंगे। तो यहाँ पर कढ़ाई में हमने ले लिया है आधा कप घी। घी आप एक दो चम्मच ऊपर नीचे अपने हिसाब से कर सकते हैं। घी जैसे ही गर्म होगा हम इसमें डाल देंगे राजगिरे का आटा। एक कप हमने आटा लिया है, सेम कप के नाप के हिसाब से जिससे हमने चीनी और पानी लिया था उसी कप के नाप के हिसाब से हमने यहाँ पर आटा लिया है। लो से मीडियम फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। तब तक चलाना है जब तक घी रिलीज़ नहीं हो जाता और इसका जो कलर है वो ब्राउन नहीं हो जाता। जो बिस्किट का कलर होता है ब्राउन, बिल्कुल वैसा ही कलर हमें इसका करना है। धीरे धीरे करके ये घी रिलीज़ करेगा। लगभग लगभग दस मिनट के अंदर अंदर आपको इसका ब्राउन कलर भी नज़र आ जाएगा और घी भी आपको रिलीज़ होता हुआ नज़र आ जाएगा। इसका जो टेक्सचर है वो रेत की तरह हो जाएगा। उस पॉइंट पर हमें इसमें डाल देनी है चाशनी जो हमने बनाई थी, लेकिन एक हाथ की दूरी रखिएगा वरना छींटे आपके ऊपर भी आ सकते हैं। चाशनी डालने के बाद फ्लेम को हम कर देंगे हाई पर और उसके बाद हमें इसे बस लगातार चलाते रहना है। तब तक चलाना है जब तक ये जो पानी है वो पूरा सूख नहीं जाता, पूरा एब्जॉर्ब नहीं हो जाता। इसमें दो से तीन मिनट का ही टाइम लगेगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। कलर देखिए हलवे का कितना बढ़िया आया है। बस हमें इसी तरीके से हाई फ्लेम पर इसे लगातार चलाते रहना है। बिल्कुल भी मेहनत का काम नहीं है, ये बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और इतनी एनर्जी आ जाएगी आपके अंदर जब आप इसे खाएंगे, मज़ा आ जाएगा, यकीन आप मान लीजिए। बिल्कुल जैसे हम आटे का हलवा बनाते हैं एग्जैक्टली हमें इसे वैसे ही बनाना होता है, लेकिन ये थोड़ा जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए किस तरीके से हम इसे चलाते जा रहे हैं। पानी जो है वो पूरा सूख चुका है। पानी सूखने के बाद भी हम दो से तीन मिनट तक इसे और चलाएंगे, तब तक चलाएंगे जब तक कि ये पैन को छोड़ने नहीं लग जाता। अब आप देख पा रहे होंगे कि ये पैन को इस तरीके से छोड़ रहा है। हल्का हल्का सा घी आपको दिख जाएगा साइड में से रिलीज़ होते हुए। तो देखिए बस हमें इसे इतना ही भूनना है, इतना ही पकाना है।
लास्ट में हम इसमें डाल देंगे थोड़े से पिस्ता और बादाम, छोटा-छोटा मैंने काट कर डाल दिया है। आप अपने पसंद के इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। बस इस तरीके से हमें एक बार इसे और मिक्स कर लेना है और बनकर तैयार हो गया हमारा rajgire ka halwa. आप इसे तीन से चार दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। ये गरम-गरम अच्छा लगता है। जब भी आपका मन करे आप फ्रिज से निकालिए, गरम कीजिए और इसे खा लीजिए। तो कैसी लगी है आपको ये रेसिपी, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए bye bye and take care.